सबसे पहले तो आप सब इस वीडियो में अगर है चोई ये वीडियो के बाद आपका जो eliminator है वह सभी स्वें किर वह सब्छे करोंगा इस Peng यह इसिए अपने डेयो prophet3 peach ये से य हसा कि यह बे Quiीया गाट बाउट और अधिक राव यह सब्सक्राइब एक की साथ active होगा या बाद में active होगा और अगर आप चाहते दोनों unlimited plan आपने जो भी रिचस किया है वो दोनों एक के साथ active करें तो वो आप कर सकते है या नहीं और उसके साथ मैं आपको ये भी बताँगा कि अगर आपका जो भी current plan चल रहा है वो खतम होने से पहले ही आपने प्लान अपने रिचस कर दिया तो वो कॉप से active होगा अगर अभी रिचस मतलब active हो गया तो आपका जितना दिन बचा हुआ था वह आपको मिलेगा या नहीं या तो बाद में active होगा वो सब भी आपका जितना भी डाउड है इस वीडियो में में आपको क्लियार करने वाला ह तो अगर आपको भी जाना है तो यह वीडियो स्किप के विडियो शुरू करते हैं तो यहां पर मैं आपको उता दो फ्रेंस मेंने भी एक इसाथ तीन प्लान यहां पर रिचस करके बेटा हूँ तो आज के इस वीडियो में सबसे पहले तो मैं आपको यहां पर लाइप हो ने गता हूँ उषके बात में को यह पर आपकर जितना भी डॉट रहेगा वह में आपको क्लियर कर देता हो 나서 शुरे नीं पर रिसके करने के बाद आप यहां पर देखकते मैंने जो भी तीन स्कंदिया आप यहां पर देख सकते हैं सबसे पहले तो जो 479 का अन्लिमिटेट प्लान है यहां पर एक्टिप दिखा रहा है और उसके बाद आप यहां पर देख सकते हैं 58 का जो डेटापेग है यह भी एक्टिप यहां पर दिखा रहा है लेकिन आप यहां पर देख सकते हैं जो मैंने 3Ball9 का एक unlimited plan रिचास किया था वो यहाँ पर active नहीं है यहाँ पर coming आप दिखा रहा है यानि कि आप एक की टाइम पर दो जो unlimited plan है वो रिचास मतलब active नहीं कर सकते अगर आप यहाँ पर क्लिक करते हैं फिर भी आपको यहाँ पर कोई भी active करने का यहाँ पर option नहीं है यानि कि आप दोनो unlimited plan एक की साथ active नहीं कर सकते हैं ये बात तो आपका साइट clear हो गया लेकिन अगर आपने एक unlimited plan रिचर्स किया है और वो active हो रहा है और उसके साथ अगर आपने दूसरा कोई भी data pack रिचर्स किया तो वो active हो जाएगा लेकिन उससे पहले ही आपने दूसरा unlimited plan रिचर्स कर दिया तो वो दोनों एक साथ active होगा या आपका जितना दिन बचा हुआ था वो आपको बाद में मिलेगा या नहीं वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ यह से कि आप यहाँ पर देख सकते हैं वो उसके बाद active होगा यानि के unlimited plan जो चल रहा है वो खतम होने से पहले दूसरा new unlimited plan अगर आपने रिचर्स कर दिया फिर भी वो active नहीं होगा तो आपको यहाँ पर कोई भी नुखसन नहीं है अगर आपने दोनों unlimited plan एक साथ रिचर्स कर दिया फिर भी आपका कोई यहाँ पर नुखसन नहीं होगा एक खतम होने के बाद ही दूसरा यहाँ पर active होगा तो प्रेंज उमीद करता हूँ यह वीडियो आपके लिए helpful लोगा अगर वीडियो चल लगा तो लाइक कमेंट और शेयर कीज़े और शेयर का helpful वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा तो आज के लिए इतना है फ्रेंज मिलते हैं नेसे उडियो में तब तक के लिए बाई बाई थेंक्यू